नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम बनाएंगे तीज स्पेशल रबड़ी घेवर। ये घेवर आप बड़ी आसानी से घर पे बना सकते हो और आज है यहाँ पे हम बहुत ही इजी तरीके से घेवर बनाना बताएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं रबड़ी घेवर बनाना। रबड़ी घेवर बनाने के लिए यहाँ पे हमें सबसे पहले रबड़ी बना लेते हैं। तो रबड़ी बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। आप यहाँ पे टोंड का भी यूज कर सकते हो, गाय या भैंस का, किसी का भी आप यहाँ पे दूध ले सकते हो। अब हमें दूध को अच्छे से पका लेंगे और इसे बीच बीच में हमें चलाते रहना है कि दूध हमारा कढ़ाई के तले में लगे ना। तो दूध हमारा अच्छे से पक गया है। ये देखिए कितना पहले से गाढ़ा हो गया है दूध हमारा। तो अब हमें जैसे जैसे दूध को पकाएंगे वैसे इसका कलर चेंज होता जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दूध का अच्छे से कलर चेंज हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें चीनी। दूध हमारा इतना पक जाए ना, इसी टाइम पे हमें यहाँ पे चीनी डालनी है। तो यहाँ पे हमने छोटी वाली चम्मच से पाँच चम्मच चीनी ली है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हो चीनी। चीनी को हमें अच्छे से पका लेना है दूध में। तो दूध भी हमारा गाढ़ा हो गया है, चीनी भी हमें दूध में अच्छे से घुल गई है। अब हमें दूध को इतना ही पकाना है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाला है। आपको पसंद हो रबड़ी में इलायची का पाउडर तो आप डाल सकते हो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। अब हमें रबड़ी को अच्छे से मिक्स करके इसको गैस को बंद कर देना है। रबड़ी को ठंडा होने के लिए हमें एक बर्तन में निकाल लेना है। तो यहाँ पे हमने एक बर्तन में रबड़ी को निकाल लिया है। अब हमें घेवर के लिए चाशनी बना लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे हमने डेढ़ कटोरी चीनी ली है। तो यहाँ पे हम एक तार की चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने आधा कटोरी पानी डाला है। आधा कटोरी पानी डालने से एक तार की चाशनी जल्दी बन जाएगी, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अब ये चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पानी में चीनी भी हमारी अच्छे से घुल गई है। अब हम इसे एक या दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो एक से दो मिनट हो गए हैं चाशनी को पकते हुए। अब चेक कर लेंगे कि चाशनी हमारी एक तार की बनी है नहीं। तो ये देखिए एक तार की चाशनी हमारी बन गई है। तो यहाँ पे घेवर बनाने के लिए आज हम मिक्सी जार का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े डाले हैं। अब हम इसमें डालेंगे घी। आप इसे हाथ से भी अच्छे से फेंट के इसकी क्रीम बना सकते हो। मैंने पिछले वीडियो में घेवर बनाना बताया था, उसमें मैंने हाथ से इसको अच्छे से फेंट के इसकी क्रीम बनाई थी, लेकिन आज यहाँ पे हम इजी तरीके से बना रहे हैं। तो अब इसमें हमें अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है।
तो घी भी हमारा हल्का हल्का क्रीम जैसा पिस गया है। अब हम इसमें डालेंगे मैदा। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी मैदा लिए। तो मैदा हमें यहाँ पे सारी नहीं डालनी है, इसमें थोड़ी थोड़ी करके मैदा डाल के इसका अच्छा सा घोल बना लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन। तो यहाँ पे बेसन हमें एक चम्मच ही डालनी है, ज़्यादा बेसन नहीं डालना है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। ये देखिए, ऐसा पानी जिसमें बर्फ़ जमी हो, ऐसा पानी लेना है हमें, जिससे हमारे घेवर जालीदार बनेंगे। अब हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो घोल हमारा अभी थोड़ा थोड़ा गाढ़ा है। अब इसमें हमें थोड़ा सा पानी और डाल के इसको और पीस लेंगे। तो घेवर बनाने के लिए यहाँ पे पतला घोल चाहिए, गाढ़े घोल का यूज नहीं करना है, नहीं तो घेवर बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे हमारा घोल भी अच्छे से पिस गया है। ये देखिए, इतना पतला घोल चाहिए हमें घेवर बनाने के लिए। अब हमें सारे घोल को एक बर्तन में निकाल देना है। तो यहाँ पे हमने पहले ही गैस पे घी गर्म होने के लिए रख दिया है। घी हमें ज़्यादा गर्म चाहिए, यहाँ पे मीडियम गर्म नहीं चाहिए घी, बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए घी, जिससे हमारे घेवर जालीदार बनेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे हाई रखना है। अब इसमें हमें थोड़ा थोड़ा करके घोल डालेंगे, एक साथ नहीं डालना है। आप एक साथ डालोगे तो पूरा घी बाहर आ जाएगा। और यहाँ पे कोई भी बर्तन लो आप, उसमें आपको आधा घी रखना है और आधा ऊपर से खाली रखना है। और इसमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, क्योंकि जैसे हम घोल डालते हैं तो इस घी का टेम्परेचर कम हो जाता है। हमें थोड़ी देर रुक के डालना है, जिससे घी भी अच्छे से गर्म हो जाए। तो आपको इसी तरह इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालते रहना है घोल। और इसमें बीच में हमें चम्मच या चक्कू से इसको बीच में से अच्छे से इसका घोल बना लेना है घेवर में। अब हमें घेवर को अच्छे से पका लेंगे। घेवर को यहाँ पे हमें अच्छे से पका लेना है। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें घेवर को पकाना है। गैस का फ्लेम हाई रखना है। अब हम इसके चारों तरफ से किनारे छुड़ा लेंगे। तो हमें चक्कू से इसे हल्का सा दबाना है और इसे घी में अच्छे से दबाते हुए पका लेंगे। यहाँ पे घेवर भी हमारा अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है, बिल्कुल पक गया है घेवर। अब हम इसे निकाल लेंगे बाहर।
तो अब हम इसके सारा घी निकाल लेंगे। इसमें काफ़ी सारा घी होता है, तो इसे हमें इसी तरह रखना है थोड़ी देर के लिए, जिससे इसका सारा घी निकल जाए। उसे हमें एक प्लेट में निकाल लेंगे। घी को हमें अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद में हम दोबारा से घोल डालेंगे। तो घेवर भी हमारे कितने जालीदार घेवर बने हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके घोल डालेंगे, एक साथ नहीं डालना है। पहले वाला घेवर बनाया हमें उसी तरह ये घेवर, दूसरा घेवर भी हमें उसी तरह बनाना है। गैस का फ्लेम हाई रखना है। तो घेवर हमारा बनके तैयार है। ये देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आया है। तो हम इसे थोड़ी देर और पका लेंगे। तो यहाँ पे हमें सारे घेवर इसी तरह बना लेने हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा घेवर बना है। तो यहाँ पे हमने सारे घेवर बना लिए हैं। अब हम इन पे डालेंगे चाशनी। तो अब हमें रबड़ी को चेक कर लेते हैं। रबड़ी भी हमारी काफ़ी गाढ़ी हो गई है पहले से। तो अब पहले हमें इन पे चाशनी डालेंगे। तो यहाँ पे हमें थोड़ी थोड़ी करके चाशनी डालनी है। इसी तरह हमें सारे घेवर पे चाशनी लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे घेवर पे चाशनी लगा ली है। अब हम इसमें लगाएंगे रबड़ी। तो यहाँ पे हमें एक घेवर रख के इस पर रबड़ी लगा लेंगे। अब यहाँ पे हमें चम्मच से इसके चारों तरफ अच्छे से रबड़ी लगा लेनी है। आप रबड़ी घर पे भी बना सकते हो या आप मावा हो आपके पास तो मावे से भी आप रबड़ी बना सकते हो। मावे को आपको कढ़ाई में डाल के उसमें थोड़ी सी चीनी डाल के उसे थोड़ा सा पतला कर लेना है, तब भी हमारी रबड़ी बनके तैयार है। आपको जैसे पसंद हो उस हिसाब से आप रबड़ी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट लिए हैं। तो यहाँ पे आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो तो आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट लगा सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। तो मैं इसमें थोड़े से बादाम लिए हैं और इसमें थोड़ा सा पिस्ता डालेंगे। तो आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो घेवर भी हमारे अच्छे से बन गए हैं। अब सारे घेवर पे हमें इसी तरह रबड़ी लगा लेंगे। तो आप सभी को ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।